क्लिक करो Subscribe बटन पे और प्रेस करो इस बेल आइकन पे ताकि आप देख सको वीडियो सबसे पहले। Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप बटन Navigation बार कैसे क्रिएट कर सकते हो अपने एप्लीकेशन के अंदर। तो सबसे पहले मैं आपको एप्लीकेशन का डेमो दिखा देता हूँ। तो बटन Navigation बार होता क्या है और कैसे दिखता है और वर्क कैसे करता है। तो आप देख सकते हो मेरा मोबाइल स्क्रीन पर मैंने एक एप्लीकेशन ओपन कर लिया। तो आप देख सकते हो ये विजरिक का ट्रेडिंग एप्लीकेशन है। तो इधर आप देख सकते हो जो कि है ना नीचे बटन के Navigation बार है, आप देख सकते हो इन्फो के, मार्केट के, ऑर्डर के, फंड के। तो इस तरह के ये Navigation बार आप कैसे क्रिएट कर सकते हो अपने एप्लीकेशन के अंदर, वो चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और ये Navigation बार का कंपोनेंट आपको मैक्रोइड में मिल जाता है, बहुत ही ईजी है क्रिएट करना। तो इस वीडियो को पूरे एंड तक देखिए तो आपको इजी तरीके से पता चल जाएगा। आप अपने एप्लीकेशन के अंदर ये बटन Navigation बार बनाकर अपने एप्लीकेशन को और भी एमबी मतलब जो एप्लीकेशन का साइज है वो और भी कम हो जाएगा और आपको ज़्यादा स्क्रीन भी नहीं यूज़ करनी पड़ेगी। और आपके जो भी आप देना चाहते हो अपने एप्लीकेशन में फीचर्स वगैरह, टास्क वगैरह के रिलेटेड जो भी चीज़, वो बहुत ही मतलब एक दो स्क्रीन के अंदर ही आप सभी फीचर्स आप दे पाओगे। आप देख सकते हो जैसे कि इसके अंदर इन्फो का, मार्केट का, ऑर्डर का, फंड का अलग अलग लेआउट यूज़ किया और नीचे बटन Navigation बार यूज़ किया, इसके थ्रू एप्लीकेशन का साइज बहुत कम हो जाता है। तो हम चल जाते हैं डायरेक्ट मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे और ये मैं आपको बता देता हूँ ये क्रिएट कैसे करना है इस तरह के नीचे बटन Navigation बार। तो आप देख सकते हो मैं आ गया हूँ मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो आपने अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो इधर रेड कलर का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके Subscribe कर दीजिए, क्योंकि मैं बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आते रहता हूँ जो एप्लीकेशन डेवलपमेंट के रिलेटेड, तो जिससे आप अपना एप्लीकेशन और भी बेहतर और अच्छा बना पाए। तो आप देख सकते हो मेरे वीडियो सेक्शन के अंदर बहुत सारे आपको वीडियो मिल जाएंगे। तो आप Subscribe बटन पर क्लिक करके Subscribe कर दीजिए और नीचे बेल आइकन दिया इस पर भी क्लिक कर दीजिए, तो जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो आप देख सकते हो मैं आ गया हूँ kodular की वेबसाइट पे। तो इधर मैं एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ। प्रोजेक्ट का नाम रख देता हूँ मैं बटन Navigation बार। तो देख सकते हो मेरा प्रोजेक्ट ओपन हो चुका है। तो इधर आपको यूजर इंटरफेस में आना है। यूजर इंटरफेस में आने के बाद आप देख सकते हो टॉप में आपको बटन Navigation बार का ये कंपोनेंट मिल जाएगा, इसे आपको इधर ड्रैग कर देना है। तो ये कंपोनेंट के थ्रू ही आप बटन Navigation बार बनाएंगे, चार बटन पांच बटन नीचे लगा पाएंगे। अब इसके बाद फिर हम लेआउट का यूज करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो इधर लेआउट में आना है और वर्टिकल स्क्रॉल अरेंजमेंट ये लेआउट ले लेना है। अब ये लेआउट क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ये लेआउट इनविजिबल विजिबल होएगी, जब बटन पे क्लिक होएगा तो ये एक्शन होएगा। जैसे कि आपने मेरे मोबाइल स्क्रीन पे देखा था, क्योंकि वो एक ही स्क्रीन पे ऑर्डर का, मार्केट का और फंड का सभी चीज़ें को डिस्प्ले किया था, जिससे हमारे एप्लीकेशन का साइज भी कम रहता है और एप्लीकेशन वर्क भी बहुत ही स्मूथली करता है। तो ये टोटल मैं जो कि चार बटन दिखाने वाला हूँ, तो इधर मैं चार लेआउट ले लेता हूँ वर्टिकल स्क्रॉल अरेंजमेंट। तो आप देख सकते हो ये मैंने चार लेआउट ले लिया। तो आप देख सकते हो ये मैंने चार ले लिया। अब मैं ये लेआउट ले रहा हूँ, आप चाहो तो कोई स्क्रीन ओपन कराना चाहते हो जैसे हेल्प का या फिर कोई दूसरा, या फिर आपने चार बटन लगाया है इसमें से एक बटन पे आपको स्क्रीन ओपन कराना चाहते हो तो वो भी करा सकते हो, वो भी बहुत ही सिंपल है। तो इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देखिए तो आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आ जाएगा। अब ये लेआउट लेने के बाद इन सभी को मैं फिल विथ अप्रेंट कर देता हूँ। फिल विथ अप्रेंट करने के बाद आपको मैं बटन Navigation बार के कुछ फीचर्स बताता हूँ। तो इधर आप देख सकते हो आपको फिल विथ अप्रेंट कर देना है। फिल विथ अप्रेंट करने के बाद मैं इनका कलर भी अलग अलग चूज कर लेता हूँ, तो जिससे आपको इजीली पता चल पाए कि मैं बटन पे क्लिक करूंगा तो अलग अलग कलर आएगा, तो इससे हमें पता चलेगा ये बटन सक्सेसफुली वर्क करे। तो मैं फर्स्ट वाले का रेड कर देता हूँ।
तो आप देख सकते हो चारों को मैंने फिल विथ अपरेंट कर दिया और चारों का कलर मैंने अलग अलग कर दिया। अभी इधर आप देख सकते हो मैंने जो चार वर्टिकल स्क्रॉल अरेंजमेंट लिया तो इसमें से मैं तीन को इनविजिबल कर देता हूँ। आप देख सकते हो तीन को इनविजिबल करने का क्या रीजन है, जब भी हम क्लिक करेंगे तब विजिबल होना चाहिए और बाकी का इनविजिबल होना चाहिए। तो इसके लिए मैं तीन को इनविजिबल कर रहा हूँ। अब मैं चारों को इनविजिबल कर दूंगा तो जब यूजर मोबाइल को ओपन करेगा, मतलब हमारे एप्लीकेशन को ओपन करेगा, तब इसको एक भी स्क्रॉल अरेंजमेंट नहीं दिखेगा, तो जिससे वो अच्छा नहीं दिखेगा। तो जिसकी वजह से हम चारों तीन को इनविजिबल करेंगे, एक को विजिबल रखेंगे। तो आप देख सकते हो पहले वाले को मैंने विजिबल रखा, बाकी को मैंने इनविजिबल कर दिया। तो सेम टू सेम आप इसी लेआउट पे काम करें तो इस तरह आपको कर देना। अब ये करने के बाद आपको देख सकते हो जैसे बटन Navigation बार, इसके मैं फीचर्स बता देता हूँ। जैसे आप देख सकते हो बैकग्राउंड कलर, तो बैकग्राउंड कलर आप चेंज करना चाहो तो चेंज कर सकते हो। मैं व्हाइट ही रखने वाला हूँ जिससे आपको इजिली पता चले। तो जैसे आपने मेरे मोबाइल स्क्रीन पे देखा था तो बैकग्राउंड में वो तो हल्का ब्लैक था, तो इसी तरह आप बैकग्राउंड कलर भी चेंज कर सकते हो। जैसे मैं बैकग्राउंड कलर पिंक कलर देता हूँ, जैसे आप देख सकते हो ग्रीन कर दिया, तो मैं अभी इसको डिफॉल्ट रहने देता हूँ। तो इधर आप देख सकते हो सेलेक्टेड कलर है, तो सेलेक्टेड कलर का मतलब होता है कि जब यूजर कोई बटन पे क्लिक करेगा उसका कलर क्या होना चाहिए, तो उसका कलर मैं रेड कर देता हूँ, तो जिससे थोड़ा अच्छा दिखेगा। और आप तो अनसेलेक्टेड कलर जब अगल बगल के जो बटन लगे थे आपने मेरे मोबाइल स्क्रीन पे देखा था, जब उसे मैं सेलेक्ट नहीं करा था तो इनका कलर जो कि है ना डार्क ग्रे दिख रहा था, तो इस तरह वो अनसेलेक्टेड कलर वो डार्क ग्रे ही रहता जो कि बाय डिफॉल्ट। तो इस तरह आपको सेट कर देना और इस बटन Navigation बार को आपको नीचे ले लेना है। आपको नीचे ले लेना तो आप ऊपर लगाना चाहो तो ऊपर भी लगा सकते हो, नीचे लगाना चाहो तो नीचे भी लगा सकते हो आपके एप्लीकेशन के हिसाब से। अब हम आ जाते हैं ब्लॉक के अंदर। अब जो भी करना है ब्लॉक के अंदर करना है। अब ये बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले आपको स्क्रीन पे आना है। स्क्रीन पे आने के बाद आप देख सकते हो स्क्रीन इनिशियलाइज, ये वाला आपको कंपोनेंट लेना है जो कि ब्लॉक लेना है। ये लेने के बाद आप देख सकते हो इधर बटन Navigation बार, ये वाला बटन Navigation बार वाला आपको मिल जाएगा, ये वाला आपको ले लेना है। अब ये बटन Navigation बार इधर आप देख सकते हो बीच में आ रहा है, तो इसको मुझे एकदम नीचे लेना। नीचे लेने के लिए मैं क्या करूंगा, इधर ये जो इनको विजिबल करके अब मैं इसे नीचे ले लेता हूँ, तो अब ये नीचे आ जाएगा। तो आप देख सकते हो अब ये मेरा बटन Navigation बार एकदम नीचे आ गया। तो देख सकते हो ये स्क्रीन इनिशियलाइज इनिशियलाइज होते ही हमारा बटन Navigation बार दिख जाना चाहिए और इसके अंदर क्या लोड होना चाहिए। तो इधर मैं आपको बता दूं, जैसे आईडी, टाइटल, इमेज। तो टाइटल क्या होता है, जैसे आपने मेरा मोबाइल स्क्रीन स्टार्टिंग में देखा था तो नीचे लिखा था फंड, ऑर्डर, मार्केट, आप देख सकते हो वो सब चीज होता है। टाइटल और इमेज मतलब जो ऊपर आइकन दिखता है, फंड के ऊपर जो आइकन दिख रहा था, मार्केट के ऊपर जो आइकन दिख रहा था, ऑर्डर के ऊपर जो आइकन दिख रहा था, वो होता है इमेज। तो इधर आपको आईडी भी यूज करना पड़ा। आईडी के थ्रू हम इधर कंडीशन लगाएंगे, मतलब बटन वन पे क्लिक करेगा तो ये वाली आईडी नंबर है, ये वाली आईडी पे क्लिक करने पे ये वाला हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल अरेंजमेंट विजिबल होना चाहिए। अब वो कैसे करना, वो बहुत ही सिंपल, इधर मैक्स के अंदर आना है। मैक्स के अंदर आने के बाद आपको ये वाला ले लेना है। ये लेने के बाद इधर आपको टेक्स्ट के अंदर आना है, टेक्स्ट वाला आपको ले लेना और इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद इसको आपको इधर लगा देना। अब ये कर देना। ये करने के बाद मैं चार बटन लगाने वाला हूँ इसमें, तो मैं इसको चार बार कॉपी कर लेता हूँ। ये मैंने इसे चार बार ले लिया। अब मैं इसे इधर सेट कर देता हूँ। ये मैंने चार बार लगा दिया। अब सबसे पहला आईडी नंबर वन कर देता हूँ, इसके बाद आईडी नंबर टू कर देता हूँ, इसके बाद आईडी नंबर जो कि मैं थ्री कर देता हूँ, इसके बाद आईडी नंबर मैं इसका फोर कर देता हूँ। अब सबसे पहला जो कि है ना टाइटल में मेरे मोबाइल स्क्रीन पे स्टार्टिंग में दिख रहा था इन्फो, तो मैं सेम नाम रखता हूँ इन्फो। और इसके बाद जो कि दिख रहा था मार्केट, तो ये मैंने मार्केट रख दिया। इसके बाद दिख रहा था ऑर्डर, ये मैंने ऑर्डर रख दिया। अब इसके बाद जो दिख रहा था फंड, तो ये मैंने फंड रख दिया। अब ये मैंने चारों नाम रख दिया। अब इसके बाद आप देख सकते हो ये इमेज, तो जो आप देख सकते हो नाम के ऊपर ये इमेज शो होते हैं उसको हम इधर सेट करेंगे। अब वो सेट कैसे करेंगे, तो इधर आपको इमेज का नाम डालना पड़ेगा। अब वो कैसे डालना पड़ेगा, पहले आपको इमेज को अपलोड करना पड़ेगा इसके अंदर, जो कि ये प्रोजेक्ट के अंदर। अभी अपलोड कैसे करना है, इधर एसेट पे क्लिक करना है, इधर अपलोड है एसेट पे क्लिक करना है। इसके बाद आप देख सकते हो मैंने चारों इमेज डाउनलोड किए हुए, जो कि आइकन डाउनलोड किए हुए मटेरियल आइकन डॉट कॉम से। तो वो कैसे डाउनलोड करना है मैं ये अपलोड करके आपको बता देता हूँ। तो इधर आप देख सकते हो मेरे चारों ये सक्सेसफुली अपलोड हो चुके हैं आइकन। अब मैं आपको बताया तो ये आपको कहाँ मिलेगा, मैं इधर नया टैब में ओपन करता हूँ, इधर गूगल सर्च करना। गूगल सर्च करने के बाद आपको इधर डालना है मटेरियल, मटेरियल आइकन। आपको सबसे ऊपर टॉप पे वेबसाइट मिल जाएगी, material, material icon dot I O करके, ये आप देख सकते हो ये वेबसाइट मिल गई। तो इधर आपको बहुत सारे आइकन मिल जाते हैं जो आप फ्री ऑफ कॉस्ट अपने एप्लीकेशन के अंदर यूज कर सकते हो, जिसके थ्रू यूजर इजीली समझ पाएगा कौन सा बटन क्या वर्क करता है। तो इधर आपको जो भी आइकन लगाना वो लगा सकते हो। जैसे आप अकाउंट के रिलेटेड लगा रहे हो तो इधर आपको सर्च करना है अकाउंट, तो आप देख सकते हो अकाउंट के रिलेटेड आपको बहुत सारे आइकन मिल जाएंगे। इधर आपको फंड के रिलेटेड चाहिए तो देख सकते हो ये फंड के रिलेटेड आपको बहुत सारे आइकन मिल जाएंगे। तो इधर आपको जो भी चाहिए, जैसे होम के रिलेटेड चाहिए तो आप देख सकते हो होम सर्च करोगे तो होम के रिलेटेड आपको आइकन मिल जाएगी। तो इधर बहुत सारे आइकन अपलोड है, तो ये फ्री ऑफकोर्स आपको डाउनलोड कर लेना। अब आपको डाउनलोड कैसे करना वो नहीं पता, तो मैं आपको एक डाउनलोड करके बताता हूँ। जैसे अकाउंट बैलेंस ये वाला मुझे इसका आइकन चाहिए तो इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको ये ऊपर करना है, ये ऊपर करने के बाद आप देख सकते हो इधर 18 D P I, 24 D P I, 36 D P I, अलग अलग डी पी I दिखेगी। तो इधर आप देख सकते हो 48 डी पी I का ये वाला आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद फिर इधर आप देख सकते हो पी एन जी पे क्लिक करना है। पी एन जी पे जैसे क्लिक करोगे तो ये जिप फाइल के अंदर आपका देख सकते हो ये डाउनलोड हो जाएगा सक्सेसफुली। जैसे कि मैं आपको फोल्डर दिखा देता हूँ। तो इधर आप देख सकते हो ये जिप फाइल के अंदर मैंने कुछ डाउनलोड किए हुए हैं, देख सकते हो ये जिप फाइल के अंदर इस तरह ये डाउनलोड हो जाएगी। डाउन इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके कंप्यूटर में कोई भी जिप फोल्डर का जिप फोल्डर को ओपन करने के लिए सॉफ्टवेयर नहीं है तो यूट्यूब पे सर्च कीजिए how to open a zip folder which software use to open zip folder. ऐसा आप करके आप सर्च करोगे तो आपको बहुत सारे tutorial वीडियो मिल जाएंगे, तो वो देख के आप इसे ओपन कर सकते हो। आप देख सकते हो ये ओपन होने के बाद आपको इधर देख सकते हो एक्सट्रैक्ट विदाउट कंफर्मेशन, इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हो ये इधर देख सकते हो ये वाला एक और मार्केट वाला था, ये वाला था इन्फो फंड था। तो आप देख सकते हो ये बेस लाइन फाइबर वाला जो कि इधर मेरा आ गया है इसी फोल्डर के अंदर। तो एक्सट्रैक्ट विदाउट कंफर्मेशन ये वाला आपको सेलेक्ट करना है। तो इस तरह आपको रिमूव कर देना है और यही आइकॉन को आपको यूज करना है। तो इधर ये नाम बहुत बड़ा दिख रहा है तो मैंने सभी को रीनेम कर दिया। इधर इस तरह क्लिक करके मैंने इसका नाम मतलब, मतलब बहुत छोटा रख दिया, जिससे मैं ईजिली समझ पाऊँ और ईजिली मैं मैक्रोइड के अंदर जो कि हर का नाम दे पाऊँ। इसके लिए मैंने ये सब नाम सभी के छोटे कर दिए। तो आपको समझ में आ गया रहेगा अब ये आइकन कैसे यूज़ करना है। अब वापस kodular में आ जाते हैं। kodular में आने के बाद आप देख सकते हो इधर जो कि इन्फो, अब इन्फो के लिए मुझे आइकन यूज़ करना है तो आप देख सकते हो इधर फंड का आइकन है और इन्फो का आइकन है। तो ये मैं आप देख सकते हो ये पूरा का पूरा नाम, ये पूरा का पूरा नाम ये कॉपी करना है। इधर से कॉपी करने के बाद आपको है ना इधर ये इन्फो में पेस्ट कर देना। ये मैंने पेस्ट कर दिया। अब इसके बाद फिर मुझे मार्केट का चाहिए तो ये मार्केट का मैंने इधर डाउन अपलोड कर दिया आइकन आपके सामने ये, और अभी मैं इधर ये पेस्ट कर देता हूँ। तो ये चारों नाम मैं इसी तरह इसमें सेट कर देता हूँ। मार्केट के बाद मुझे चाहिए ऑर्डर का, अभी मैंने चारों आइकन इधर सेट कर दिया, तो ये तो हमारा आइकन सेट हो गया। अब आप स्क्रीन इसको टेस्ट करोगे तो आपके नीचे वो नेविगेशन बार दिखेगी। अब हम बात करेंगे कि इस नेविगेशन बार पे क्लिक करने पे एक्शन होना चाहिए, मतलब हमारे जो लेआउट है वो विजिबल, इनविजिबल, ओपन वगैरह होने चाहिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही। इसके आगे का tutorial हम Next वीडियो में देखेंगे। तो Next वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ऊपर कार्ड में भी मिल जाएगी और वीडियो के एंड में भी मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में आपको पार्ट टू के नाम से इसका Next वीडियो मिल जाएगी, जिसमें मैं इसके आगे का tutorial बता दूंगा। नहीं तो ये वीडियो और भी लंबा हो जाएगा। तो मैंने जितना यहाँ तक बताया आपको I hope समझ में आ गया रहेगा। तो आपको यहाँ तक वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आपने अब तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो नीचे रेड कलर का बटन दिया है, इस पर क्लिक करके Subscribe कर दीजिए। पार्ट टू की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके आगे का tutorial देख लीजिए। तो thank you so much for watching this video.